व्हाट्स अप VCians बच्चे, आपकी एनसीईआरटी class 12th का जो सबसे पहला चैप्टर है केमिस्ट्री का सॉलिड स्टेट, उसके अंदर एक टेबल दे रखी है जहां पर आपको सेवन प्रिमिटिव यूनिट सेल के जो पैरामीटर्स हैं, यानी कि A B C alpha beta gamma, इन सबको रटने का तामझाम दिया गया है। एंड आपको ये जानकर भी बड़ी हैरानी होगी कि इसी टेबल से बच्चे jee main 2019 का सवाल पूछा गया था। तो अब इस टेबल को रटना अपने आप में बहुत ही मुश्किल काम है, बट जब मैम का शॉर्टकट साथ हो तो भाई साहब कुछ मुश्किल नहीं होता। सो फटाफट से स्टार्ट करते हैं बच्चे आज का एसवी शॉर्टकट। आज का एसवी शॉर्टकट सबसे पहले तो लिख लो हैशटैग एसवी शॉर्टकट, देखते हैं चमकेगा या नहीं। बच्चे आपने वो सलमान खान शाहरुख खान की मूवी देखी है जहां पर वो सीटी मारते हैं, उनका सीटी मारने का स्टाइल बड़ा फेमस है, है ना? तो एक शॉर्टकट है हमारा जिसको हम बोलते हैं सी टी ओ मा त री है। जनरली हम ऐसे बोलते हैं ना कि वो सीटी मारती है, मारती, बट यहाँ पर थोड़ा सा मैंने चेंज कर दिया, मैंने ट्रिक का नाम रख दिया सी टी ओ मातरी है। देखो मैं एक बार दोहराती हूँ, पहले मैंने लिखा सी टी ओ मा त री है, ठीक है, सी टी ओ मातरी है। सी का मतलब होता है बच्चे हमारा क्यूबिक यूनिट सेल, टी का मतलब होता है टेट्रागोनल यूनिट सेल, ओ का मतलब होता है बच्चे ऑर्थोरोम्बिक यूनिट सेल, मा का मतलब है बच्चे मोनोक्लिनिक यूनिट सेल, टी का मतलब है ट्राइक्लिनिक यूनिट सेल, री का मतलब है रोम्बो, रोम्बोहेड्रल और है का मतलब है हेक्सागोनल। तो जो भी बच्चे जिनको ये नाम नहीं याद रहते, कम से कम इस ट्रिक से नाम तो आपको याद हो ही गया होगा, सी टी ओ मातरी है, ठीक है। अब आपको एक सीक्वेंस याद करनी है, बड़ी प्यारी सी सीक्वेंस है। एक छोटा सा कॉलम मैंने बनाया है, इसमें लिखिए zero one triple two zero one. क्या लिखेंगे? Zero one triple two zero one. अब जो आपके सेल पैरामीटर्स होते हैं ए बी सी, एक बार सारे के सारे ऐसे ही लिख देना, A equal to B equal to C, A equal to B equal to C। ये मैं पहले भी करके रख सकती थी, बट जब बच्चों के सामने ट्रिक सॉल्व करो तो बच्चों को बड़ा कॉन्फिडेंस आता है। ध्यान से देखो, जहां पर जीरो है मतलब वहां पर कोई भी नॉट इक्वल टू का साइन नहीं है, जहां पर वन है मतलब वहां पर एक नॉट इक्वल टू का साइन है, जहां पर टू है वहां पर दो नॉट इक्वल टू के साइन। समझ गए? जीरो मतलब कोई भी नॉट इक्वल टू का साइन नहीं, एक का मतलब एक नॉट इक्वल टू का साइन, दो का मतलब दो नॉट इक्वल टू के साइन, दो का मतलब दो नॉट इक्वल टू, दो नॉट इक्वल टू, एक भी नॉट इक्वल टू नहीं है, एक नॉट इक्वल टू। डन, याद हो गया? Zero one triple two zero one. सिर्फ ये zero one triple two zero one भी अगर चमक गया ना पेपर में तो यहीं से काम बहुत बढ़िया हो जाएगा। अब ये तो हो गए एज लेंथ के बारे में। अगर आपको याद करना है कि मैम एंगल्स कैसे निकालने हैं, उसके लिए भी भाई मेरे पास बहुत अच्छा तरीका है, ध्यान से देखो।
सबसे पहले ये लिखो अल्फा बीटा गामा 90, फिर लिखो अल्फा बीटा गामा 90। तो पहले तो लाइफ एकदम अच्छी चल रही है, अल्फा बीटा गामा 90, सीटी मारते जा रहे हो, अल्फा बीटा गामा 90 करते जा रहे हो। यहां से फोर्थ केस से थोड़ी सी तिगड़मबाजी शुरू हो जाती है, ध्यान से सुनना। यहां पर अल्फा और गामा 90 होते हैं मगर बीटा नॉट इक्वल टू 90 होता है। अल्फा गामा 90 मगर बीटा 90 नहीं है। फोर्थ केस आने के बाद बच्चे आपको बन जाना है एक बंदर, ठीक है, मैं ऐसे मीन मत करना बट बंदर बन जाओ। बंदर का मतलब है मंकी, है ना, मंकी, मंकी का मतलब है कूदते रहना। तो यहां से सीधा लास्ट केस पे कूद जाओ। अब जब मैंने लिखा है हेक्सागन, तो हेक्सागन से किस किस को ये बात आ रही है कि मैम ठीक है एक हेक्सागन सा नजर आ रहा है, हेक्सागन होगा तो कुछ ना कुछ एंगल 120 होगा। तो जैसे ही बच्चे आप बंदर बने, आप यहाँ से नीचे कूदेंगे, लिखेंगे अल्फा और गामा। देखो पहले था अल्फा गामा 90, यहाँ पर कर देना अल्फा बीटा 90 और जो गामा है वो लिखना है 120। केवल ये दो केसेस ऐसे हैं जो शायद थोड़ा सा दिमाग में रखने हैं। पहले अल्फा गामा 90, बीटा नॉट इक्वल टू 90, बंदर बन जाना। अब अल्फा बीटा 90 मगर गामा इक्वल टू 120, ये हो गया। अब लाइफ एकदम चिल है। बचे हमारे दो केसेस, ये देखो यहां पर सारे नॉट इक्वल टू हैं, भैया तुम भी not equal to, alpha not equal to beta not equal to gamma, सब के सब नॉट इक्वल टू साइन। ये है हमारा ट्राई क्लिनिक यूनिट सेल जिसके अंदर सारे ही नॉट इक्वल टू के साइन है, याद रखना है, ठीक है। अब लास्ट वाले में क्या करना है, लिखो बच्चे alpha beta gamma equal to 90। अगर मैंने अल्फा बीटा गामा सब कुछ 90 के इक्वल रख दिया तो ये और ये केस में कोई फर्क ही नहीं रहेगा, बट मुझे ये दो केसेस में फर्क रखना है ना, तो यहाँ पे लास्ट में एक नॉट इक्वल टू का साइन लगा देना। यानी कि जो टेबल आपकी एनसीईआरटी में इतने खतरनाक तरीके से गिवन है उसको ऐसे चुटकियों में याद करना आपने सीख लिया विद एसवी शॉर्टकट। क्या था शॉर्टकट? सी टी ओ मातरी है, cubic tetragonal orthorhombic monoclinic triclinic rhombohedral hexagonal 0 1 triple two zero one, सिर्फ इतना ही याद रखना है। Alpha beta gamma 90, alpha beta gamma 90, alpha beta gamma 90, alpha gamma 90, beta not equal to 90। बंदर बनो, नीचे आओ, alpha beta 90 gamma equal to 120। यहां पर सब कुछ not equal to alpha not equal to beta not equal to gamma not equal to 90, ठीक है। यहां पर ऑल्दो सारे इक्वल इक्वल थे तो अल्फा बीटा गामा सब इक्वल कर दो, मगर फिर ये केस और ऊपर वाला केस सेम हो जाता, तो लास्ट में नॉट इक्वल टू 90। चमकी ट्रिक, ठीक है। अगर ये ट्रिक चमकी, अगर ये ट्रिक अच्छी लगी तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि ऐसी नई नई tricks जो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ आपको टाइम टू टाइम मिलती जाए, ताकि ये जो एक हवा है ना हमारे अंदर की केमिस्ट्री बड़ी मुश्किल आती है मैम, मुश्किल नहीं है, बस एक समझने का नज़रिया है, समझने का तरीका है। वो तरीका, वो नज़रिया अगर आपने सीख लिया तो मैं लिख कर दे सकती हूँ केमिस्ट्री से तगड़ा कोई सब्जेक्ट नहीं। और इसी ट्रिक के बेसिस पे अब आप मुझे इस क्वेश्चन का आंसर देंगे कमेंट सेक्शन में। सो, ये जो क्वेश्चन है jee mains 2019 का सवाल है और इस ट्रिक से ऐसे चुटकियों में क्वेश्चन सॉल्व होगा। सो मेक श्योर जिनको ट्रिक अच्छी लगी, जिनको ट्रिक समझ आई, इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर दें। चलिए तब तक टेक केयर, बाय बाय।